Hello friends, welcome to RJ classes. इस वीडियो में यहाँ पर विज्ञान की शाखाओं के बारे में बताया गया है। जो विज्ञान की शाखाएँ होती हैं, ब्रांचेज होती हैं साइंस की, तो अलग-अलग तरह की ब्रांचेज हैं साइंस में जिनमें अलग-अलग चीजों का अध्ययन किया जाता है, स्टडी की जाती है। तो यहाँ पर ये जो शाखाएँ हैं इनके बारे में क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं कि इस चीज का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है या इस शाखा में किस चीज का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पर कुछ प्रमुख शाखाएँ दी गई हैं साइंस की। तो ये हैं एपीकल्चर। एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। सेरिकल्चर, सेरिकल्चर में रेशम कीट पालन का अध्ययन किया जाता है। इसमें रेशम के कीट का पालन किया जाता है, उसका अध्ययन किया जाता है। पिसीकल्चर, पिसीकल्चर में मत्स्य पालन का अध्ययन किया जाता है। इसमें मछली पालने का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी, माइकोलॉजी लॉजी में कवकों का अध्ययन किया जाता है। जो कवक होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। और फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी में कवकों का और फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। एंथोलॉजी, एंथोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। पुष्प यानी कि फूल, फूलों का अध्ययन किया जाता है एंथोलॉजी में। पोमोलॉजी, पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। पक्षियों का अध्ययन किया जाता है किसमें? ऑर्निथोलॉजी में। इक्थियोलॉजी, इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पर इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है और यहाँ पिसीकल्चर में मत्स्य पालन का अध्ययन किया जाता है कि मछली कैसे पालते हैं, इसका अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी, एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। जो कीट पतंगे होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है, डेंड्रोलॉजी। ओफियोलॉजी, ओफियोलॉजी में सर्पों का अध्ययन किया जाता है। सर्प यानी कि स्नेक्स, स्नेक्स का अध्ययन किया जाता है ओफियोलॉजी में। सौरोलॉजी, सौरोलॉजी में छिपकलियों का अध्ययन किया जाता है। सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर में काष्ठी पेड़ों का अध्ययन किया जाता है। जो पेड़ काष्ठी होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है सिल्वीकल्चर में।
नेक्स्ट है साइटोलॉजी। साइटोलॉजी में कोशिका का अध्ययन किया जाता है। जो कोशिकाएँ होती हैं उनका अध्ययन साइटोलॉजी में किया जाता है। एनाटमी, एनाटमी में शरीर की आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है। जो हमारी बॉडी के अंदर की संरचना है उसका अध्ययन एनाटमी में किया जाता है। एपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी में महामारी और उनके उपचार से संबंधित अध्ययन किया जाता है। जो महामारी फैलती है और उन महामारी के लिए क्या उपचार हैं, इससे संबंधित अध्ययन एपिडेमियोलॉजी में किया जाता है। एक्स बायोलॉजी, जो एक्स बायोलॉजी होती है उसमें पृथ्वी को छोड़कर अन्य ग्रहों व उपग्रहों पर जीवन की संभावनाओं का अध्ययन किया जाता है। जो दूसरे ग्रह हैं या उपग्रह हैं उन पर जीवन की क्या संभावनाएँ हैं, इसका अध्ययन किया जाता है एक्स बायोलॉजी में, पृथ्वी को छोड़कर। नेक्स्ट है जेरोंटोलॉजी। जेरोंटोलॉजी में वृद्धावस्था से संबंधित तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। जो वृद्धावस्था से संबंधित तथ्य होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, क्या होते हैं, इनका अध्ययन किया जाता है जेरोंटोलॉजी में। नेक्स्ट है ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी में हड्डियों का अध्ययन किया जाता है। एग्रोस्टोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी में घासों का अध्ययन किया जाता है। जो घास होती है, ग्रास, उसका अध्ययन किया जाता है एग्रोस्टोलॉजी में। नेक्स्ट है अर्बोरिकल्चर। अर्बोरिकल्चर में वृक्ष उत्पादन से संबंधित अध्ययन किया जाता है, यानी कि वृक्ष का उत्पादन कैसे किया जाता है, इस चीज का अध्ययन किया जाता है अर्बोरिकल्चर में। तो ये विज्ञान की कुछ शाखाएँ हैं जिनमें कौन सी शाखा में किस चीज का अध्ययन किया जाता है, ये अक्सर कर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो इनमें इन्हें आप याद कर लीजिए, क्योंकि आगे जो एग्जाम्स होने वाले हैं उनमें ये आपकी हेल्प कर सकते हैं। Thank you.